हेलो गुड इवनिंग अगर मैं आपको लाइक they रहा हूँ तो आप मुझे बताएँ एक बार। हेलो गुड इवनिंग बताइए, मैं आपको लाइव देख रहा हूँ। यस बताइए। हेलो आवाज़ आ रही है? चलिए एक बार बताएँ कमेंट सेक्शन में। चलिए जो जो स्टूडेंट आ गए एक बार बताएँ मेरे को कौन कौन आ गए हैं, फिर हम आगे स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है, चलिए स्टार्ट करें। बताएँ भाई स्टार्ट कर दें। कमेंट सेक्शन बताओ, कमेंट सेक्शन बताएँ एक बार, स्टार्ट कर दें हम। चलिए ओके, है ना, अंशुमान परिहार, बिल्कुल। तो हमारा जो एमसीक्यू पार्ट है आज उसका है पार्ट नंबर थर्टीन, ठीक है। ये जो AGRICULTURE MCQ सीरीज है, एग्रीकल्चर के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों, है ना, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, यह आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप इसी प्रकार का कोई भी एमसीक्यू कोर्स कोर्स चाहते हैं जहाँ पर आपको है ना हंड्रेड एमसीक्यू डेली पढ़ाए जाते हैं मेरे द्वारा एप्लीकेशन पर, ठीक है, एग्जाम के लिए, तो आप ये ले सकते हैं। या फिर आप ओनली टेस्ट सीरीज चाहते हैं एग्रीकल्चर एग्जाम्स के लिए, वो भी आप ले सकते हैं, ठीक है। या आप रिकॉर्डेड लेक्चर चाहते हैं एक बार कि मेरे से पढ़ना चाहते हैं, हेलो, तो आप ये भी ले सकते हैं। चलिए हमारा नया बैच स्टार्ट भी है I B P S F O के लिए, राज, इसके बाद Chhattisgarh R U R H U के लिए, सभी एग्जाम्स के लिए। चलिए आपके सामने पहला क्वेश्चन ये है, ठीक है, आपके सामने पहला क्वेश्चन ये है, बताइए। पहला क्वेश्चन ये है कि photochemical reaction in the chloroplast are directly involve. पहला प्रश्न आपके सामने है कि photochemical reaction in the chloroplast, ठीक है, जो फोटोकेमिकल रिएक्शन होती है क्लोरोप्लास्ट में, आर डायरेक्टली इन्वॉल्व इन, बताओ क्या इन्वॉल्व होता है डायरेक्टली, बताएँ कमेंट सेक्शन में फटाफट, बताइए।
Photochemical reaction in the chloroplast are directly involve in, क्या फिक्सेशन ऑफ, बताइए डायरेक्टली इन्वॉल्व बताना किसका डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है, है ना। फोटोकेमिकल रिएक्शन बताना है, फोटो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया, जिसको हम हिंदी में कहते हैं प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया, प्रकाश रासायनिक, है ना, फोटोकेमिकल प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया, क्या कहते हैं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। तो आपको बताना है डायरेक्टली क्या इन्वॉल्व होगा, बताएं कमेंट सेक्शन में। क्या फिक्सेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड होगा, या फिर synthesis of glucose and starch होगा, या फॉर्मेशन ऑफ, है ना, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड होगा, या फिर photolysis of water and phosphorylation of AD to ATP होगा। क्या आंसर होगा बताएं कमेंट सेक्शन में, फटाफट फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में क्या आंसर होगा। चलिए बताइए क्या आंसर होगा, बताओ। फोटोकेमिकल रिएक्शन में अनामिका तोमर, फोटोकेमिकल रिएक्शन में क्या होगा बताओ। Photochemical reaction in the chloroplast are directly involve. तो देखो भैया, है ना, फोटोकेमिकल रिएक्शन की बात कर रहा है यहाँ पर, तो फोटोकेमिकल रिएक्शन जो है, ठीक है ना, तो इसका आंसर डी होगा। क्या होगा, डी। क्योंकि देखो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है CO2 का या फिर ग्लूकोज का, ये जो तीनों रिएक्शन है ये तो चलती है डार्क रिएक्शन का पार्ट होती है। ये जो तीनों होती है ये तो डार्क रिएक्शन का हिस्सा होती है। किसका, डार्क रिएक्शन का हिस्सा होती है, ठीक है। सिर्फ यही रिएक्शन है जो फोटोकेमिकल है, light reaction, photochemical light reaction, ठीक है। क्या होता है कि यहाँ पर वाटर का फोटोलाइसिस होता है, एच टू ओ ब्रेकडाउन होता है, ऑक्सीजन गैस निकलती है, और साथ साथ में एटीपी का भी फॉर्मेशन होता है। क्या होता है, साथ साथ में एटीपी का फॉर्मेशन भी होता है। किससे, एडीपी से। एडीपी से किसका, एटीपी का, जिसको हम फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं। तो बहुत बढ़िया आंसर आएगा डी। चलिए क्वेश्चन चलते हैं नेक्स्ट, आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। Which one of the following elements are essential for the photolysis of water. भैया निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन सा जो है आपको बताना है, निम्न में से कौन सा तत्व जो है पानी के फोटोलाइसिस के लिए वो जरूरी है, बताइए फटाफट। एक बार लाइक जरूर कर दो, है ना, अभी आपने लाइक नहीं किया, एक बार सेशन को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर दें, इतना तो कर ही दें। बताइए which one of the following element are essential for the photolysis of water, क्या आंसर आएगा फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में। यहां पर अनामिका का आंसर आ रहा है बी, क्या आ रहा है, बी आंसर आ रहा है, अनामिका का आंसर आ रहा है B. Which one of the following element are essential for the photolysis of water, ठीक है बी। और सभी लोग बताएं क्या आंसर, बीरेन मौर्य बी, ठीक है। और बताएं सभी लोग, अजय करण, सभी लोग आंसर बताएं फटाफट।
देखो आंसर बी इज़ करेक्ट है ना, आंसर बी जो है वो क्या है, मोर करेक्ट है, ठीक है। अगर आप ए देते, अगर आप ए आंसर देते तो एक बार अपन उस पर विचार भी करते। आंसर डी जो है वो ज़्यादा है ना, बी, आंसर बी जो है वो ज़्यादा सही है, ठीक है। इधर देखो वाटर का जो फोटोलाइसिस होता है, वाटर का जो फोटोलाइसिस होता है मतलब पानी का टूटना, तो भैया लाइट रिएक्शन के अंदर जो वाटर है उसमें तीन एलिमेंट काम करते हैं, कौन कौन से, एम एन, ठीक है, क्लोरीन और कैल्शियम। याद रखना ये तीनों काम करते हैं, लेकिन इन दोनों का बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रोल होता है, ठीक है। एम एन और क्लोरीन का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, याद रखेंगे आप। क्या याद रखेंगे, एम एन और किसका, क्लोरीन का मोस्ट इंपोर्टेंट, ये दोनों होते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट। होने को तो पहला भी आंसर हो सकता है, लेकिन मोस्ट करेक्ट आंसर है बी, मोस्ट करेक्ट आंसर है बी। क्या बात समझ पा रहे हैं आप? मोस्ट करेक्ट आंसर क्या है, बी है, ठीक है, है ना। ये तीनों एलिमेंट काम करते हैं, कैल्शियम भी काम करता है करने को तो, लेकिन मोर करेक्ट आंसर क्या आएगा, बी आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कह रहा है, क्वेश्चन को समझना, ठीक है। एक बार क्वेश्चन को समझेंगे आप, क्या कह रहा है, in mesophyll cell, in mesophyll cell of CAM plant, CAM plant की मीजोफिल सेल, ठीक है, कैम प्लांट की mesophyll cell CO2 fixation during day, ठीक है भैया, किसके द्वारा होता है, कैम प्लांट्स में दिन में, कैम प्लांट्स में दिन में CO2 fixation जो होता है वो किसके द्वारा होता है, आरयूबीपी ऑक्सीजनेज के द्वारा, पीईपी कार्बोजाइलेज के द्वारा, आरयूबीपी कार्बोलाइज है ना कार्बोजाइलेज के द्वारा, या बोथ आरयूबीपी और पीईपी। बताएँ, आपको बताना है। सी फोर कैम प्लांट्स में डे टाइम में, कैम प्लांट्स में डे टाइम में, फटाफट बताएँ, फटाफट बताएँ, कैम प्लांट्स में डे टाइम में कौन करेगा, कैम प्लांट्स में डे टाइम में भैया बताएँ CO2 fixation कौन करता है, कैम प्लांट्स में डे टाइम में CO2 fixation किसके द्वारा होता है और कौन सी सेल बोल रहा है वो, मीजोफिल सेल की बात कर रहा है यहाँ पर, ठीक है, बताएँ जल्दी। प्रदीप आंसर दे रहा है सी, बीरेन का आंसर है B, Krish Singh R U B P both. देखो इधर सुनो, इसका आंसर होगा बी, इसका आंसर होगा बी, याद रखना। कैम प्लांट्स में दो बार फिक्सेशन होता है, पहली बार होता है, देखो ये जो है क्या कह रहा है, दिन में, सॉरी है ना, क्या कह रहा है वो, in the mesophyll cell plant CO2 fixation during, ठीक है, डे टाइम पूछ रहा है, ड्यूरिंग डे, ठीक है, तो ड्यूरिंग डे में आएगा सी आंसर, है ना, बिल्कुल सही है, सी आंसर आएगा, ठीक है, बी नहीं आएगा, सी आएगा। इधर देखें आप, ठीक है, कैम प्लांट्स के अंदर क्या होगा, कैम प्लांट्स में दो बार होता है, कैम प्लांट्स में कब होता है, दो बार, तो नाइट में स्टार्ट होता है और ये डे टाइम, नाइट में स्टार्ट होगा और दिन में, तो नाइट में सबसे पहले होता है पीईपी, नाइट में सबसे पहले कौन काम करता है, पीईपी, हाँ या ना, अरे भैया नाइट में सबसे पहले, और दूसरी बार होता है दिन में आरयूबीपी के द्वारा, आरयूबीपी के द्वारा, आरयूबीपी, क्या बात समझ पा रहे हैं? बी आंसर किस लिए नहीं होगा कि भैया है ना, वो पूछ रहा है दिन का। अरे आपसे किसका पूछ रहा है? वो दिन का पूछ रहा है, हाँ या ना? आपसे डे टाइम के बारे में पूछा जा रहा है और डे टाइम में होता है सेकंड बार, स्टार्ट होता है किससे? रात से। अरे भैया प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट होती है, तभी तो यहाँ फोर कार्बन वाला ओ ए बनता है। कैम प्लांट्स में भी पहला प्रोडक्ट ओ ए होता है, याद करो, कैम प्लांट्स में भी पहला प्रोडक्ट ओ ए होता है। एक बार कमेंट सेक्शन बताएँ, समझ आ रहा है? कैम प्लांट्स में भी ओ ए प्लांट होता है ना, पहला प्रोडक्ट ओ ए, तो आंसर आएगा ये। क्या सभी को समझ में आ गया? बताएँ भाई, किसी को डाउट तो नहीं है इसमें? कैम प्लांट्स में पहली बार जो सी ओ टू का फिक्सेशन होता है वो रात में होता है और दूसरी बार दिन में होता है। बताएँ, सभी को समझ आ गया जिनका आंसर गलत हो रहा था? एक बार कमेंट सेक्शन बताइए, जिनका आंसर गलत हो रहा था उनको समझ आ गया? हाँ या ना? इनको समझ आ गया? चलिए आगे पढ़ते हैं। एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दें, है ना। क्वेश्चन नंबर चार, Kranz anatomy is found in the leaves of. बताओ भैया, किसकी पत्तियों में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है? किसकी पत्तियों में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है? फटाफट बताएँ, किसकी पत्तियों में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है? ठीक है, C three plant, C four plant, both C three and none of these. किसकी पत्तियों में, किसकी पत्तियों में बताएँ फटाफट, किसकी पत्तियों में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है? किसकी पत्तियों में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है? बताएँ फटाफट, किसकी लीव्स में क्रांज एनाटॉमी पाई जाती है भैया? सी थ्री, सी फोर, क्या आएगा? सी फोर, बी आंसर आएगा सभी का। या C four plants, only C four plants है ना, याद रखना, Kranz anatomy only C four plant, yes, Kranz anatomy only C four plants में होती है, ठीक है ना। सी थ्री में भी नहीं होती, कैम में भी नहीं होती है। चलिए बिल्कुल, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर पांच, इन बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है कि बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस में पीएस सिस्टम फर्स्ट अकेला वर्क करता है, सेकंड या दोनों या नन ऑफ these? बताओ फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में, फटाफट बताएं comment section. And bacterial photosynthesis PS first, second, both या नन ऑफ these, क्या आंसर आएगा बताएं। बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस में पीएस फर्स्ट अकेला काम करता है, सेकंड काम करता है, दोनों काम करते हैं या नन ऑफ these, या फिर क्वेश्चन ही गलत है कि बैक्टीरिया में फोटोसिंथेसिस होता ही नहीं है। बताओ क्या आंसर आएगा? या फिर क्वेश्चन गलत है कि भैया सर बैक्टीरिया के अंदर फोटोसिंथेसिस तो होता ही नहीं है, है ना, वो तो एक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। बताएँ फटाफट। Sandeep Chauhan A answer, Sumit C, Anamika C, Gyanendra Patel C. बताएँ फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर। अजय करण डी आंसर। इधर देखो आंसर होगा A, only PS system first अकेला होता है, याद रखना। आंसर होगा फर्स्ट। क्यों होगा कि बैक्टीरिया जो फोटोसिंथेसिस करता है, ठीक है, ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती, याद रखना, ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती है। बैक्टीरिया के फोटोसिंथेसिस से ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती है। बैक्टीरिया में ओनली पीएस सिस्टम फर्स्ट अकेला वर्क करता है, याद रखना। बैक्टीरिया के अंदर ओनली पीएस सिस्टम फर्स्ट अकेला वर्क करता है, जिसका रिएक्शन सेंटर होता है पी आठ सौ नब्बे, जो कि इंफ्रारेड लाइट का इस्तेमाल करता है। कौन सी लाइट का? इंफ्रारेड, है ना, इंफ्रा, ठीक है, रेड लाइट का इस्तेमाल, अवरक्त लाल प्रकाश, हिंदी में कहते हैं इसको हम अवरक्त लाल प्रकाश, अवरक्त लाल प्रकाश, ठीक है, अवरक्त लाल प्रकाश का इस्तेमाल करता है। बैक्टीरिया के फोटोसिंथेसिस से कभी भी ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती है, याद रखना, ठीक है। बैक्टीरिया के फोटोसिंथेसिस से कभी भी ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती है, तो ऑक्सीजन गैस नहीं निकलेगी तो पीएस सेकंड सिस्टम होगा ही नहीं, क्योंकि याद रखना ऑक्सीजन गैस हमेशा यहीं से निकलती है, ठीक है। प्लांट में भी ऑक्सीजन गैस किस में निकलती है, फर्स्ट या सेकंड? तो आंसर है किस में निकलती है, सेकंड में। क्या सभी को समझ में आ गया? एक बार बताएँ कमेंट सेक्शन में अगर सभी को समझ में आ गया तो। एक बार बताएँ कमेंट सेक्शन के अंदर अगर सभी को समझ में आ गया तो। समझ में आ गया? बताइए क्या सभी को समझ में आ रहा है भैया? चलिए आगे बढ़े आप, आगे देखते हैं ना। चलिए, अरे भैया लाइक माइक कर दो यार, लाइक नहीं कर रहे तुम, ये तो गलत बात है। इतना तो कर लो, मैं तुम्हारे लिए इतना कर रहा हूँ, तुम इतना कर लो यार, लाइक माइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो। चलो अगला बताओ, ये क्वेश्चन थोड़ा टफ है। Which chlorophyll molecule से does not have the phytol tail? किसमें फाइटोल टेल नहीं होता? इसका सीधा आंसर याद रखना है क्लोरोफिल सी, ठीक है। ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है और वैसे एग्जाम में आएगा भी नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। ये थोड़ा अलग क्वेश्चन हो गया। चलिए ये है आपके लिए अगला मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ना। यहाँ पर लिख देता हूँ, ये एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन।
तो बताओ केल्विन, केल्विन ने खोज की, used algae in experiment for tracing out the path of carbon, the algae used were. बताओ भैया केल्विन ने जो डार्क रिएक्शन की खोज की, सी थ्री साइकिल, हाँ या ना? अरे भैया डार्क रिएक्शन के अंदर सी थ्री साइकिल को ही हम केल्विन साइकिल कहते हैं, सी थ्री साइकिल को ही क्या हम केल्विन साइकिल कहते हैं? बिल्कुल कहते हैं। सी थ्री साइकिल को ही हम केल्विन साइकिल कहते हैं। तो केल्विन ने जो भैया कार्बन का एक्सपेरिमेंट किया है, कार्बन 14 का इस्तेमाल किया, कार्बन 14 का, तो किस एल्गी पर उसने एक्सपेरिमेंट किए आपको बताना है, किस एल्गी पर उसने एक्सपेरिमेंट किए, फटाफट बताएँ किस एल्गी पर उसने एक्सपेरिमेंट किए हैं। आपको बताना है कि केल्विन ने किस एल्गी पर एक्सपेरिमेंट किए हैं, बताएँ भैया। ठीक है, केल्विन के द्वारा किस एल्गी पर एक्सपेरिमेंट किए हैं बताएँ कमेंट सेक्शन में। आंसर आ रहा है विकास परिहार, पनिहार सी, सिमरन, दीपक, सेवन का सी आ रहा है, क्लोरेला और क्लोरल, अरे सी नहीं आएगा, सही से आंसर दिया करो रे, सी आंसर कहाँ दे रहे हो तुम? बी आंसर आएगा क्लोरेला और सेंडेस्मस, अरे बी आंसर आएगा क्लोरेला और सेंडेस्मस एल्गी, हाँ या ना? बी आंसर आएगा, बताएँ फटाफट। अरे भैया बी आंसर आएगा, बी, कंफ्यूज ना हो, बी आंसर आएगा। क्लोरेला और सेंडेस्मस एल्गी पर क्या हुए, एक्सपेरिमेंट किए गए थे, हाँ या ना? क्या क्लियर है सभी को? क्लोरेला और सेंडमस एल्गी पर इसने एक्सपेरिमेंट किए तो आंसर क्या आएगा, बी आएगा। चलिए आंसर आएगा बी, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं ना, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने अगला, इन सी फोर प्लांट, अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना और आपको आंसर बताना है। In C four plant initial मतलब भैया पहली बार है ना, ध्यान से पढ़ना, पहली बार CO2 का फिक्सेशन होता है, takes place in the chloroplast of, पहली बार CO2 का फिक्सेशन किस सेल में होता है आपको बताना है। Guard cell, spongy mesophyll cell, pad है ना, पैलिसेड टिश्यू या बंडल सी सेल। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और आंसर देना है। क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ना और आंसर देना है कि सी फोर प्लांट में पहली बार, सी फोर प्लांट में पहली बार, ठीक है, क्या होता है, CO2 का फिक्सेशन होगा। क्या होगा, CO2 का फिक्सेशन होगा। कौन सी सेल में होगा भाई मेरे, कौन सी सेल में बताओ, कौन सी सेल में होगा, फटाफट बताएँ। In C four plant initial CO2 fixation takes place chloroplast of, कौन सी सेल में होगा, फटाफट बताएँ, कौन सी सेल में होता है पहली बार CO2 का फिक्सेशन किस सेल में होता है, फटाफट बताएँ। यहां पर आंसर आ रहा है डी अधिकतर लोगों का, और लोग आंसर दें, सभी लोग अपना अपना आंसर दें।
अरे सभी लोग आंसर दो अपना। सुमित यादव का आंसर है बी, अमीषा का आंसर है बी। ठीक है, सभी लोग आंसर दें। अरे बाकी लोग भी कर दो, आंसर आंसर दे दो, इतनी काहे कंजूसी कर रहे हो। ठीक है, आंसर आएगा बी, आंसर आएगा भाई मेरे बी, मीजोफिल सेल। आंसर क्या आएगा, है ना, बी आंसर आएगा मीजोफिल सेल। ठीक है, आंसर आएगा बी। ठीक है ना, आंसर क्या आएगा, बी आंसर आएगा। ठीक है, इधर सुनो ध्यान से, क्या होता है कि सी फोर प्लांट जो होते हैं इनमें जो सी ओ टू का फिक्सेशन होता है, इनमें होती है क्रांज एनाटॉमी। आपको मालूम होगा, हाँ या ना, कि बोले सर क्रांज एनाटॉमी होती है। क्रांज में तो पहली रिएक्शन मीजोफिल से चालू होती है। किससे चालू होती है भाई मेरे? मीजोफिल से। और दूसरी रिएक्शन चलती है बंडल शीथ सेल में, हाँ या ना। पहले स्टार्ट होती है मीजोफिल सेल में, फिर चलती है बंडल शीथ सेल में। ठीक है, क्लियर है? पंकज, अंशुमन, बीरन, क्या समझ में आ गया भाई? ये क्रांज एनाटॉमी होती है। क्या होती है? क्रांज एनाटॉमी, है ना, याद रखना क्रांज एनाटॉमी होती है। और ये जो क्रांज एनाटॉमी है, ठीक है, इसमें पहले स्टार्ट होता है मीजोफिल, बाद में चलती है बंडल शीथ सेल। क्या सबको समझ में आ गया? बताएं कमेंट सेक्शन में। कुछ लोग आंसर दे नहीं रहे हैं, खाली सुन रहे हैं। भाई आंसर दे दिया करो, प्रवचन थोड़ी चल रहे हैं। आप अपना आंसर दो, अगर आपका गलत है तो मैं आपको समझाऊंगा, आप आंसर दिया करें जैसा भी आपको लगता है। ठीक है ना, चलिए तो आंसर दिया करो, जो आपको लगे आंसर लिखो, ठीक है, थोड़ा दिमाग लगा के। अगला, ए ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट आकर्षण, बताएं भैया ए ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट जो है किसमें उपस्थित होता है? ए ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट आपसे पूछ रहा है, ए ग्रेनल क्लोरोप्लास्ट किसमें उपस्थित होता है ना, कि भैया ग्रेना रहित, ए ग्रेनल का मतलब होता है ग्रेना रहित, ठीक है, ग्रेना रहित क्लोरोप्लास्ट किसमें पाया जाता है, क्या आप मुझे बता सकते हैं? ग्रेना रहित क्लोरोप्लास्ट किसमें मिलेगा? फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में, ग्रेना रहित क्लो-, है ना क्लोरोप्लास्ट किसमें मिलेगा बताएं। दिया, अमीषा, पूजा, क्रश, विकास, बताएं ग्रेना रहित किसमें होगा? क्या आंसर होगा? परमाल, क्या आंसर होगा मेरे भाई? Succulent, C three, C four, hydrophyte, बताओ सकुलेंट है, सी थ्री है, सी फोर है, हाइड्रोफाइट है, किसमें? हाँ या ना?
ठीक है, रुचि चौरसिया ए आंसर। नहीं भाई, आंसर होगा सी, सी फॉर प्लांट, है ना। आप बोलोगे sir C for plant answer कैसे हुआ? ये सी फोर प्लांट है, देखो सी फोर प्लांट आंसर कैसे हुआ, इधर देखो सी फोर प्लांट आंसर कैसे होता है, इधर देखो कि आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि सी फोर प्लांट जो होता है ना उसमें होती है क्रांज एनाटॉमी। क्या होती है मेरे भाई? उसमें होती है क्रांज एनाटॉमी। और क्रांज एनाटॉमी में दो प्रकार की सेल्स पाई जाती है, हाँ या ना। क्रांज एनाटॉमी में दो प्रकार की सेल्स पाई जाती है, मीजोफिल सेल और बंडल सी सेल। और भाई जो बंडल सी सेल का जो क्लोरोप्लास्ट होता है ना, बंडल सी सेल का क्लोरोप्लास्ट जो होता है, ठीक है, बंडल सी सेल का क्लोरोप्लास्ट जो होता है, क्लोरोप्लास्ट ये होता है ए ग्रेनल, ग्रेना रहित होता है भैया। ये क्या होता है? ए ग्रेनल होता है ना, ग्रेना यहाँ प्रेजेंट होता है, इसके अंदर होता है ग्रेना वाला। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी आपको, हाँ या ना। इधर देखें, इधर समझ में आ गया कि भैया बंडल सी सेल के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होता है इसमें क्या होता है? ग्रेना एब्सेंट होता है। ठीक है, इसमें ग्रेना एब्सेंट होता है। क्या बात समझ पा रहे हैं? इसमें ग्रेना एब्सेंट होता है, ठीक है ना, ग्रेना प्रेजेंट होता है मीजोफिल सेल में। ठीक है, क्या बात समझ में आ गई? क्लोरोप्लास्ट कैसा होता है? ग्रेना रहित, इसलिए आंसर है ये। बताएं फटाफट कमेंट सेक्शन में, क्या मजा आ रहा है आपको एमसीक्यू सीरीज में? आपके जो है ना कंसेप्ट बहुत ढीले हैं इस सब्जेक्ट में, बहुत ही कम स्टूडेंटों का आंसर सही जा रहा है, ठीक है कि नहीं? क्योंकि आप वन लाइन पढ़ते हो, वन लाइन में कंसेप्ट सीखते नहीं है। आप जो पढ़ते हो एक है ना वन लाइन फैक्ट पढ़ते हो और वन लाइन से इनसे ये सारी चीज़ें सीख नहीं पाते हम। चलिए क्वेश्चन नंबर दस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस आंसर बताएं। The wavelength of light, question ध्यान से पढ़ना, the wavelength of light most absorbed, most absorbed मतलब होता है अवशोषित। अरे भाई मेरे क्या होता है अवशोषित, है ना, है ना, अवशोषित ड्यूरिंग द फोटोसिंथेसिस। कौन सी वेवलेंथ जो है, कौन सी वेवलेंथ जो है प्रकाश संश्लेषण में सबसे ज्यादा अवशोषित होती है? The wavelength of light most absorbed during the photosynthesis. बता भैया कौन सी वेवलेंथ जो है फोटोसिंथेसिस में सबसे ज्यादा अवशोषित होती है? कौन सी? चार सौ पचपन, छह सौ साठ और या सात सौ नैनोमीटर? बताएं फटाफट। अरे बताइए मेरे भाई, बताएं एक बार कौन सी होती है, बताएं कमेंट सेक्शन में। छह सौ साठ सी, बताएं फटाफट। छह सौ साठ सी।
नहीं, डी नहीं होगा आंसर भाई मेरे, डी आंसर नहीं होगा, ठीक है। अरे भाई देखो फोटोसिंथेसिस जो है 660 आपने पढ़ा होगा, कहीं भी नहीं है, 400 नैनोमीटर है। इधर सुनो 400 नैनोमीटर, इधर सुनो, इधर 400 नैनोमीटर आंसर है। फोटोसिंथेसिस में, फोटोसिंथेसिस में ठीक है भैया, जो एक एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम होता है, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम होता है, क्या होता है मेरे भाई? एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम जो होता है वो ब्लू और नीला होता है, ब्लू एंड रेड, हाँ या ना? अरे भाई मेरे ब्लू एंड रेड होता है, याद है आपको? अवशोषित स्पेक्ट्रम, प्रकाश संश्लेषण का अवशोषित स्पेक्ट्रम जो होता है, ठीक है, अवशोषण स्पेक्ट्रम जो होता है, क्या आपको मालूम है? ब्लू एंड रेड होता है, यस और नो? अरे मैथ्स मत लगाओ यार, ठीक है ना। देखो फोटोसिंथेसिस का अवशोषण स्पेक्ट्रम जो होता है, स्पेक्ट्रम वो ब्लू एंड रेड होता है। और भैया 400 से तो ब्लू लाइट की वेवलेंथ सब, देखो ब्लू लाइट सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब होती है। प्रकाश संश्लेषण में कौन सी लाइट सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब होती है? ब्लू लाइट, और ब्लू लाइट की वेवलेंथ होती है सबसे कम। प्रकाश संश्लेषण में कौन सी लाइट यूज होती है? फार, जो कि होती है 400 से लेके 700। तो भैया सबसे कम तरंग दैर्घ्य कौन सी होगी? सबसे कम तरंग दैर्घ्य, अरे भैया सबसे कम वेवलेंथ वाली, तो सबसे कम वेवलेंथ होती है ब्लू लाइट, ये है ब्लू लाइट सबसे कम, ये है ब्लू लाइट, याद रखना, और ये है रेड लाइट, ठीक है, ये है रेड लाइट, याद रखना, ये है रेड लाइट। यहां पर पूछ रहा है अवशोषण स्पेक्ट्रम, ध्यान से सुनो, यहां पर पूछ रहा है अवशोषण स्पेक्ट्रम, आपको बताना है, एक्शन के बारे में बात नहीं करेंगे, यहां पर पूछ रहा है एब्जॉर्ब, तो नीला प्रकाश सबसे ज्यादा अवशोषित होता है, लेकिन प्रकाश संश्लेषण की दर लाल प्रकाश में ज्यादा होती है। एक्शन स्पेक्ट्रम होता है रेड एंड ब्लू, अरे भाई एक्शन स्पेक्ट्रम होता है रेड एंड ब्लू, हाँ या ना? एक्शन स्पेक्ट्रम होता है रेड एंड ब्लू, याद आ रहा है कुछ? अरे याद आया कुछ, समझ में आई चीजें? अब एक्शन स्पेक्ट्रम होता है रेड एंड ब्लू, लेकिन यहां पर पूछ रहा है एब्जॉर्ब, अवशोषित होने वाली लाइट, क्या नीला प्रकाश ही सबसे ज्यादा अवशोषित होगा? क्योंकि अवशोषण स्पेक्ट्रम जो होता है नीला और लाल होता है, और नीले प्रकाश की तरंग दैर्घ्य होती है सबसे कम 400 नैनोमीटर, तो 400 नैनोमीटर की वेवलेंथ ही सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब होगी, हाँ या ना? अरे भैया 400 नैनोमीटर की वेवलेंथ ही क्या होगी? सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब होगी। लेकिन अगर पूछा जाए एक्शन स्पेक्ट्रम, तो एक्शन होता है भाई रेड एंड ब्लू।
क्लियर है सभी को? आया समझ कंसेप्ट? अरे भाई आया समझ कंसेप्ट कुछ? हाँ या ना बताएं कमेंट सेक्शन में अगर आपको। हाँ मैक्सिमम देखो बार बार इफेक्ट हमेशा थोड़ी होता है, बार बार इफेक्ट तो होता है जब लाइट इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हो जाए और ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाए उस कंडीशन में ना, तो वो तो एक बाई डिफॉल्ट प्रॉब्लम है, उसको कोई दूर नहीं कर सकता, वो जन्मजात उनके साथ समस्या है ना। बार बार इफेक्ट सी थ्री प्लांट के साथ एक जन्म से जुड़ी हुई समस्या होती है जिसको आप चाहकर भी अलग नहीं कर सकते, है ना। ठीक है, अरे समझ आ गया? बताओ, सभी को मजा आ रहा है पढ़ने में, कुछ सीखने को मिल रहा है तुमको? यहाँ वो क्वेश्चन नहीं चल रहा है, क्वेश्चन पढ़ा आंसर लिखा और आगे चलते बनो, है ना। अधिकतर आप यूट्यूब पर देखते होंगे एग्रीकल्चर के नाम पे जो पढ़ाया जा रहा है लोगों को, ठीक है, क्वेश्चन और आंसर टिक करो और आगे बढ़ो। यहाँ आपको दस बार सोचना पड़ रही है आंसर देने के लिए, तब भी आंसर गलत हो रहा है, हो रहा है कि नहीं? चलो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये तो बता देंगे आप, बहुत इजी क्वेश्चन है। Which one of the following is the C four plant? कौन सा सी फोर है? इसका आंसर गलत मत देना यार, बस बताओ भाई कौन सा सी फोर प्लांट है, बताएं। Which the wavelength of the light absorb most, है ना, हो गया, सॉरी सी फोर प्लांट बताना आपको, सी फोर प्लांट बताएं फटाफट कौन सा सी फोर है, ये तो आप बता देंगे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। शुगर कैन, ठीक है, शुगर कैन होता है, मेज है ना, बाजरा है ना, और अपना सोरगम, ये चार इंपॉर्टेंट उदाहरण जो कि एग्जाम में बार बार आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह, फिर आपके सामने एक अच्छा सवाल है। द फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड, क्या पूछ रहा है? द फर्स्ट स्टेबल, प्रथम स्थायी, प्रथम स्थायी आपको बताना है। द फर्स्ट स्टेबल, प्रथम स्थायी compound form in photosynthesis of C three plant. C three plant का प्रथम स्थायी उत्पाद क्या होता है बताएं भैया। सी थ्री प्लांट का प्रथम स्थायी उत्पाद क्या होता है? सी थ्री प्लांट का प्रथम स्थायी उत्पाद, सी थ्री प्लांट का फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या होता है बताएं फटाफट कमेंट सेक्शन में। सी थ्री प्लांट का फर्स्ट स्टेबल कंपाउंड क्या होता है बताएं कमेंट सेक्शन में। अरे सी थ्री प्लांट का फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या होता है बताइए फटाफट कमेंट सेक्शन के अंदर। लगातार लोगों को शेयर करते रहो।
कि आओ अपना नॉलेज चेक करो एक बार। फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट है ना, first stable compound for in photosynthesis of C three plant. क्या पीजी होता है भाई? Yes, PGA, phosphoglyceric acid, PGA है ना, क्या होता है PGA, phosphoglyceric acid. Yes, phosphoglyceric acid होता है, पीजी होता है बिल्कुल, है ना। चलिए question number thirteen, ferredoxin is a compound of, बताएं भैया फेरोडॉक्सिन किसका एक कंपाउंड है? Ferredoxin is the compound of, ferredoxin किसका एक कंपाउंड है? फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में। Ferredoxin is a compound of, ferredoxin किसका एक कंपाउंड है? फटाफट कमेंट सेक्शन में बताइए। Ferredoxin is a compound of PS first second Hill reaction या पी छह सौ अस्सी, क्या आंसर आएगा? Kisan A, Pratap Singh Agarwal A, Ankit Pandey B, सभी लोग आंसर दें एक बार। Amisha A. Ferredoxin is a compound of, ferredoxin जो कंपाउंड है बताएं मेरे भाई किसमें आएगा? ए आंसर आएगा कि बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा? फटाफट बताइए क्या आंसर आएगा, सभी लोग बताएं क्या आंसर आएगा। पीएस सिस्टम फर्स्ट आएगा। ये फेरोडॉक्सिन जो होता है, फेरोडॉक्सिन किससे होता है? एफडी। अरे हाँ या ना, एफडी माना जाता था पहले प्रथम इलेक्ट्रॉन ग्राही, फर्स्ट एक्सेप्टर है ना, फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या माना जाता है? फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर और PS system first, PS system first का। लेकिन वर्तमान में प्रथम इलेक्ट्रॉन ग्राही कौन होता है? एफ आर एस। कौन होता है भाई मेरे? एफ आर एस होता है वर्तमान में, याद रखना। वर्तमान में प्रथम इलेक्ट्रॉन ग्राही कौन होता है? वर्तमान में प्रथम इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है एफ आर एस। वर्तमान में प्रथम इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है F R S, iron sulphur protein, ferredoxin iron sulphur protein. तो पी एस सिस्टम फर्स्ट के अंदर एफ डी जो होता है, एफ डी जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलता है यहाँ से पी सात सौ से, है ना, रिएक्शन सेंटर से, सबसे पहले ये लपक लेता है इसको, ठीक है ना। चलिए चलिए बहुत सही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, isotope used in the photosynthesis. बताओ भैया प्रकाश संश्लेषण में कौन कौन से आइसोटोप इस्तेमाल किए गए? प्रकाश संश्लेषण में कौन कौन से आइसोटोप इस्तेमाल किए गए हैं बताएं फटाफट। फोटोसिंथेसिस में कौन कौन से आइसोटोप का इस्तेमाल किया गया है?
बताएँ फोटोसिंथेसिस में कौन कौन से आइसोटोप का इस्तेमाल किया गया है, बताएँ कमेंट सेक्शन में। ये तो सरल है और मोस्ट इंपोर्टेंट भी एग्जाम में पूछा जाता है। Isotope used in the photosynthesis, yes carbon चौदह ऑक्सीजन एटीन, हाँ या ना, कार्बन चौदह ऑक्सीजन अठारह का इस्तेमाल किया गया है फोटोसिंथेसिस में। पूजा डी, प्रताप सिंह डी, कुशराज, रुचि, सभी का आंसर डी आ रहा है। सुमित पांडे बिल्कुल है ना, सुमित यादव डी। क्या डी आएगा भैया? फोटोसिंथेसिस में कार्बन चौदह और ऑक्सीजन अठारह का इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट, पी छह सौ अस्सी इज रिलेटेड विद, बताएँ पी सिक्स एट्टी किससे संबंधित है? पी एस सिस्टम फर्स्ट या सेकंड? हिल रिएक्शन बताएँ फटाफट बताइए, पी एस सिस्टम सेकंड किससे रिलेटेड है? P S second system is related with, बताओ फटाफट, पी एस सेकंड सिस्टम किससे रिलेटेड है, कमेंट सेक्शन के अंदर बताएँ। Dharmesh Patel D answer. P S second, sorry आपको बताना है पी छह सौ अस्सी, पी छह सौ अस्सी रिलेटेड विद, बताएँ कमेंट सेक्शन में, पी छह सौ अस्सी रिलेटेड फर्स्ट या सेकंड? पी छह सौ अस्सी किससे संबंधित होता है? पी छह सौ अस्सी किससे संबंधित है मेरे भाई? पी छह सौ अस्सी संबंधित होता है किससे, किससे संबंधित होता है? तो आंसर है पी एस सेकंड सिस्टम से, क्योंकि पी एस सेकंड सिस्टम जो होता है सेकंड, इसका रिएक्शन सेंटर यही होता है, हाँ या ना? इसका जो अभिक्रिया केंद्र होता है, इसका अभिक्रिया रिएक्शन सेंटर जो होता है वो पी छह सौ अस्सी ही होता है, क्लोरोफिल पी छह सौ अस्सी, ठीक है, याद रखना रिएक्शन सेंटर जो होता है पी एस सेकंड का यही होता है। कौन? तो आंसर है छह सौ अस्सी। चलिए, और पी एस सिस्टम फर्स्ट का रिएक्शन सेंटर क्या होता है मेरे भाई? ये पी सात सौ, क्या होता है? पी सात सौ, हाँ या ना? इसका रिएक्शन सेंटर क्या होता है? अभिक्रिया केंद्र, इसका अभिक्रिया केंद्र होता है पी सात सौ। चलिए एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दें और शेयर करो, लोग चले गए। चलिए थोड़ा मजा आ रहा है पढ़ाने में, आपको भी मजा आ रहा होगा, थोड़ा नए नए क्वेश्चन आपको मिल रहे होंगे, हाँ या ना? ठीक है। NADP reduced to NADPH2 in PS system first, PS second, Calvin cycle या फिर नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, आपके बताना है। NAD जो होता है, NADP is reduced in NADPH2, बताओ भैया NADP is reduced in NADPH2, फटाफट बताएँ NADP किस में होता है, फटाफट बताएँगे।
P S first, second, Calvin cycle या non cyclic photophosphorylation. Non cyclic photophosphorylation बताइए फटाफट। नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन बताइए। नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन क्या होगा भाई भाई? नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन ये क्या होगा answer? First, second, C answer होगा, बताइए क्या आंसर होगा एक बार कमेंट सेक्शन में बताएँ फटाफट। अंकित, लोकेंद्र गुर्जर, बी आंसर, फटाफट बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर बताएँ। सुमित यादव डी आंसर। अरे सभी लोग आंसर दो। Answer D is correct, only Sumit का सही है। नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है भाई, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है, याद रखना, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है आंसर। अब किस किस को ये डाउट है कि कैल्विन, देखो ये तो डार्क रिएक्शन है मेरे भाई, ये तो डार्क रिएक्शन है, डार्क रिएक्शन थोड़ी बनता है। कैल्विन रिएक्शन एक प्रकार की अंधकार अभिक्रिया, और अंधकार अभिक्रिया में N A D P H two नहीं बनता, तो ये हो गया गलत। अब कुछ लोगों का answer why the D answer. देखो भाई N A D P H two का फॉर्मेशन होता है जेड स्कीम में, हाँ या ना? N A D P H two का फॉर्मेशन होता है जेड स्कीम, और जेड स्कीम से बोलते हैं non cyclic E D S. Z scheme को बोलते हैं नॉन साइक्लिक ईडीएस, जहां पर पीएस सिस्टम फर्स्ट और सेकंड दोनों चलते हैं। आप अकेला कोई एक आंसर नहीं बता सकते यहाँ पर, क्योंकि दोनों चलते हैं। अरे हाँ या ना, यहाँ पर दोनों साइमल्टेनियसली वर्क करते हैं, ठीक है। अरे मेरे भाई यहाँ पर दोनों साथ में काम करते हैं, फर्स्ट और सेकंड, तो आप ना तो फर्स्ट बताओगे ना सेकंड, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इधर से होकर इधर जाता है, ठीक है, जेड स्कीम के अंदर, हाँ या ना, नॉन साइक्लिक है ना, ये N A D P H two का फॉर्मेशन जेड स्कीम या नॉन साइक्लिक ईटीएस में होता है, और नॉन साइक्लिक ईटीएस के अंदर पीएस सिस्टम फर्स्ट और सेकंड दोनों कार्य करते हैं, इसलिए आंसर आएगा डी। क्या किसी को कोई डाउट है? बताएं कमेंट सेक्शन में, क्या किसी को कोई डाउट है? क्या किसी को कोई डाउट है क्या? बताएं कमेंट सेक्शन में। क्या समझ में आया तुमको आंसर डी क्यों है? क्या आप सभी को प्यारे विद्यार्थियों समझ में आया आंसर डी क्यों है?
क्या समझ में आया आप सभी को? समझ में नहीं आया या आया? खुशराज, समझ में नहीं आया? नहीं नहीं लिखा ना आपने, नो नो नो। किस किस को समझ में नहीं आया? अरे किस किस को समझ में नहीं आया? समझ में आया या नहीं? मेरे को कुछ समझ नहीं, कुछ यस लिख रहे हैं, कुछ नहीं। एक बार देख लो इधर, जिसको नहीं आया समझ में, एक बार देखो क्या होता है। जेड स्कीम को कहते हैं हम नॉन साइक्लिक ईटीएस। हम जेड स्कीम को कहते हैं नॉन साइक्लिक है। याद रखना, प्रकाश संश्लेषण की दूसरी जो रिएक्शन होती है साइक्लिक के अंदर नॉन साइक्लिक, इसी को बोलते हैं नॉन साइक्लिक जेड स्कीम को, है ना। जेड स्कीम में क्या होता है, थोड़ा इधर देखो कि पीएस सिस्टम फर्स्ट जो होता है, सेकंड, यहाँ से अभिक्रिया चालू होती है, यहाँ से है ना रिएक्शन चालू होती है, इस पर लाइट पड़ती है, इस पर लाइट पड़ती है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन गुजरता है मेरे भाई, यहाँ से इलेक्ट्रॉन गुजरा गया इलेक्ट्रॉन इधर ईटीएस में आएगा, किसमें आएगा? ईटीएस में। ईटीएस को पार करते हुए चला जाएगा पीएस सिस्टम फर्स्ट के पास, किसमें? फर्स्ट में, ठीक है, फर्स्ट में चला जाएगा। अब देखो ये जो होता है पीएस सेकंड सिस्टम, इसके इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है, जिसमें पानी जो होता है अपने इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट कर देता है, पानी ब्रेक हो जाता है, फोर एच प्लस, ठीक है, फोर एच टू जो होते हैं, four H plus plus four O H minus, है ना, तो पानी अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है, है ना, पानी अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया। अब ये इलेक्ट्रॉन आता है एफ डी के पास, किसके पास आता है? इधर एफ डी होता है, यहाँ पर होता है एन ए डी पी, क्या होता है भाई? N A D P plus. ये जो फोर हाइड्रोजन होते हैं, इधर देखो, ये जो फोर हाइड्रोजन होते हैं, फोर, ये जो फोर हाइड्रोजन होते हैं वो इधर जाते हैं और यहाँ बैठा होता है ये, है ना, four hydrogen, four H plus, और ये बन जाता है, ठीक है, यहाँ पर two N A D P H two का फॉर्मेशन होता है एक बार में। अब आ गया समझ में? अब आया समझ में कुछ कुछ? अब आया समझ में? देखो ये थोड़ा जेड स्कीम आपको एक बार देखोगे तो नॉन साइक्लिक ईटीएस में याद रखो रे भाई मेरे, नॉन साइक्लिक है ना, नॉन साइक्लिक में ही बनता है, N A D P H two cyclic में नहीं बनता। क्या समझ में आ गया आपको? हाँ या ना? तो पीएस फर्स्ट और सेकंड दोनों चलते हैं ना, नॉन साइक्लिक में पीएस सिस्टम फर्स्ट भी चलता है सेकंड भी, तो आप ये दोनों आंसर नहीं दे सकते ना, अगर ये बोथ होता तो आंसर चल जाता, इसलिए आंसर है नॉन साइक्लिक। आप बताओ मेरे को, अरे समझ में आया हाँ या ना? अरे समझ में आया कि नहीं बताओ? तो हम सब कर दो एक बार अगर समझ में आ गया तो कि हाँ ऐसे है। समझ में आया?
बताएं क्या समझ में आया आपको? अब बताओ, अब आया समझ में? अरे हाँ आया ना, अब आया समझ में? अब आया कि नहीं समझ में? चलिए आ तो गया ना समझ में सबको? अरे आ गया मेरे भाई सबको समझ में। चलिए ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, Hill reaction complete in. Hill reaction light में चलती है, हिल रिएक्शन लाइट में चलती है, डार्क में चलती है, दोनों में या नन ऑफ these? बताएं फटाफट। हिल रिएक्शन किस में चलती है, लाइट में या डार्क में, या दोनों में, या फिर नन ऑफ these answer आएगा? बताएं हिल रिएक्शन किस में चलती है, लाइट डार्क। एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दें, ठीक है, क्योंकि आपको आ रहा होगा मज़ा बहुत पढ़ने में, तो बाकी सभी स्टूडेंटों को भी कंसेप्ट सीखने को मिले, तो आप एक बार इतना सा कर दें मेरे लिए कि आप इस लिंक को शेयर जरूर कर दें, ठीक है, अपने अपने जो भी ग्रुप में आप जुड़े होंगे कि आप एक बार पढ़िए, देखिए क्या आंसर आएगा। Hill reaction, Hill reaction completes in light, dark, both या none of these. Hill reaction जो होता है बताएं फटाफट, बताइए फटाफट, है ना। हिल रिएक्शन जो होता है किसमें चलती है, लाइट में, डार्क में, बताइए कमेंट सेक्शन में। हिल रिएक्शन किसमें चलती है, लाइट में चलती है, डार्क में चलती है, दोनों में या नन ऑफ these? अरे बताएं, ये आंसर आ रहा है अधिकतर, बिल्कुल सही है ना। हिल रिएक्शन चलती है लाइट में, है ना। कब चलती है? लाइट में, क्योंकि भाई हिल रिएक्शन को ही कहते हैं प्रकाशिक अभिक्रिया, है ना। अरे लाइट रिएक्शन का ही नाम होता है हिल रिएक्शन, है ना। लाइट रिएक्शन का ही दूसरा नाम है हिल रिएक्शन, लाइट रिएक्शन का ही दूसरा नाम होता है हिल रिएक्शन, ठीक है ना। तो आंसर हो जाएगा लाइट, आंसर क्या हो जाएगा? लाइट। चलो बताओ, who discovered C four pathway first time? Who discovered C four pathway in first time? Who discovered C four pathway first time? H N Schleck, Robert Hill, ठीक है, हैंस क्रेबिया, बताएं फटाफट। Who discovered the C four pathway, बताओ। सी फोर पाथवे की खोज किसने की है, बताएं कमेंट सेक्शन में। सी फोर पाथवे की खोज बताइए कमेंट सेक्शन में।
अरे भाई बताएँ। ठीक है, तो सी फोर पाथवे की है ना किसके द्वारा, तो आंसर है हैच एंड स्लैग पाथवे कहते हैं शुगर कैन पत्तियों के अंदर, हाँ या ना, शुगर कैन लीफ के अंदर उन्होंने sugar cane leaf Hatch and Slack pathway, बिल्कुल आंसर आएगा ए। यादव, सुमित यादव गलत कर दिया इस बार तो, है ना। अरे सी फोर हैच स्लैग पाथवे कहते हैं। चलिए फटाफट अगला, फोटोसिंथेसिस फॉर सिंथेसिस ऑफ, देखो प्रकाश संश्लेषण में synthesis of one mole of glucose, ठीक है, ग्लूकोज का एक अणु बनाने के लिए number of ATP and NADPH2 कितना चाहिए। देखो फोटोसिंथेसिस की डार्क रिएक्शन जो होती है, फोटोसिंथेसिस की डार्क रिएक्शन में बनता है ग्लूकोज, हाँ या ना, प्रकाश संश्लेषण की डार्क रिएक्शन में बनता है ग्लूकोज। तो ग्लूकोज का एक मोल है ना आपको बनाना है, तो आपको इसके लिए कितने एटीपी की आवश्यकता पड़ेगी और कितने NADPH2 की आवश्यकता पड़ेगी, बताएँ कितने एटीपी और कितने NADPH2 की आपको आवश्यकता पड़ेगी, फटाफट बताएँ। क्या आंसर आएगा, बारह अठारह, बारह एटीपी अठारह NADPH2, बताओ फटाफट क्या आंसर आएगा, ए बी सी डी, बताएँ क्या आंसर आएगा, बताइए क्या आंसर आएगा। आंसर बी सही है, याद रखना आंसर क्या आएगा, बी, बिल्कुल सही है ना, आंसर क्या आएगा बी। अठारह एटीपी और बारह NADPH2 की आवश्यकता होती है ना, अठारह एटीपी, अठारह एटीपी और बारह NADPH2 की आवश्यकता होती है ना, अठारह और बारह। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने, question number twenty, in the process of photosynthesis, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल्स ब्रेक्स इन, क्या कहते हैं बताओ, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में पानी के अणु के टूटना क्या कहलाता है। In the process of photosynthesis water molecules breaks in, बताओ कौन सी अभिक्रिया में पानी का अणु टूटता है, कौन सी रिएक्शन में पानी का अणु टूटता है, किस रिएक्शन में बताएँ भैया, पानी का अणु जो होता है टूटता है in the process of photosynthesis, बताएँ बताओ। रेड ड्रॉप हो गया, फोटोसिंथेसिस, फॉस्फोराइलेशन या कार्बन एसिमिलेशन, क्या आएगा अरे क्या आएगा? फोटोलाइसिस, हाँ या ना? क्या आएगा? फोटोलाइसिस आएगा, हाँ या ना? ठीक है, फोटोलाइसिस आएगा, क्या आएगा? फोटोलाइसिस। चलिए, है ना। Which one of the following is the use, है ना, during the discovery of Calvin cycle. Calvin cycle की डिस्कवरी के समय किसका इस्तेमाल हुआ? कैल्विन साइकिल की डिस्कवरी के समय किसका इस्तेमाल हुआ? कैल्विन साइकिल की डिस्कवरी के समय किसका इस्तेमाल हुआ? कैल्विन साइकिल की डिस्कवरी के समय किसका इस्तेमाल हुआ? स्पाइरोगायरा, वोल्वोक्स, क्लेमाइडोमोनास या क्लोरेला? फटाफट बताएँ। स्पाइरोगायरा, वोल्वोक्स, क्लेमाइडोमोनास या क्लोरेला? किसका? क्लोरेला का इस्तेमाल हुआ है, हाँ या ना? बिल्कुल, है ना, क्लोरेला का इस्तेमाल हुआ है। किसका? क्लोरेला का। चलिए अगला बताएँगे आप। The first carbon dioxide acceptor in C four plant. C four plant में प्रथम कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेप्टर आता है ना कि सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? सी फोर प्लांट में प्रथम सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? सी फोर प्लांट में प्रथम सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? बताएँ कमेंट सेक्शन में। सी फोर प्लांट में फर्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर कौन होता है? First C O two acceptor in C four plant बताओ। First C O two acceptor in C four plant कौन होगा? बताइए, बताएँ फटाफट। क्या आंसर होगा बताइए। सी फोर प्लांट में फर्स्ट सी ओ टू एक्सेप्टर आपसे पूछा जा रहा है, एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए क्या होगा आंसर। अरे क्या होगा आंसर, एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट बताएँ। बताइए भाई कमेंट सेक्शन में फटाफट, ठीक है ना, क्या आंसर होगा? जी यस, ये आंसर होगा। अरे पीईपी होता है प्रथम CO two acceptor, phosphoenol pyruvic acid. हाँ यार, फॉस्फोइनोल पायरुविक। अरे पीईपी होता है प्रथम सी ओ टू ग्राही, पीईपी होता है।
अरे आर यू बी पी तो क्या होता है, ये ओ ए तो होता है प्रथम स्थायी उत्पाद, हाँ या ना। ओ ए जो होता है ना, ये तो होता है भाई मेरे प्रथम स्थायी उत्पाद, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट, ये होता है फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट। क्या होता है? फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट। क्या होगा? फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होगा, ठीक है, फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है, ठीक है ना, याद रखना। ये तो प्रथम स्थायी क्या है, उत्पाद बनता है, लेकिन प्रथम सी ओ टू ग्राही पूछा जा रहा है, वो होता है पीईपी। बताइए, मजा आ रहा है पढ़ने में? क्वेश्चन नंबर तेईस, C four plants are different from the C three with the reference. कि भाई सी फोर प्लांट जो होते हैं ना, सी थ्री से डिफरेंट क्यों होते हैं, बताएँ। सी फोर प्लांट जो होते हैं सी थ्री से डिफरेंट क्यों हैं, आपको बताना है डिफरेंट क्यों है। सी फोर प्लांट जो है सी थ्री से क्यों डिफरेंट है, बताएँ। बताइए कि सी फोर प्लांट जो होते हैं सी थ्री से क्यों डिफरेंट है। The type of pigment involved in the photosynthesis, number of NADPH2 that are consumed, है ना, end product, the substance that accept CO2 in the carbon elimination and first stable product. क्या आंसर आएगा? ये सी फोर प्लांट सी थ्री से कैसे अलग हैं, कैसे डिफरेंट हैं, बताएँगे कैसे अलग हैं, बताओ। क्या आंसर डी आएगा? डी। अरे आंसर भैया टाइप ऑफ पिगमेंट सब में एक जैसे होता है, ठीक है, ये सारी चीजें सेम है, ये अंतर है। सबस्टेंस देखो सी ओ टू एक्सेप्टर अलग अलग होता है, हाँ या ना, सी थ्री सी फोर, यहाँ पर आर यू बी पी आएगा पहले, हाँ या ना, आर यू, यहाँ पर आएगा पी ई पी, ठीक है, यहाँ पर प्रथम स्थायी उत्पाद क्या होता है, पी जी ए प्रथम यहाँ पर होता है, यही होता है ना अलग अलग। अरे इसी के कारण तो ये अलग होते हैं। अरे फाइनल प्रोडक्ट देखो इसी के कारण होता है ना, हर साल रिकॉर्डेड रहेगा ना। अरे बिल्कुल यूट्यूब पे है भैया, ये पब्लिक डोमेन में है, ठीक है, आप चाहो जितनी बार देखो, यूट्यूब पर थोड़ी कोई इसको हटाएँगे अपन, आपके लिए जो है लाइव पढ़ा रहे हैं। लेकिन इस तरह के सेशन को है ना मिस मत किया करो, आपको मज़ा आएगा क्वेश्चन पढ़ के। इस बात की गारंटी कि आप एग्रीकल्चर में पहली बार इतना तगड़ा कंसेप्ट पढ़ रहे होंगे, ठीक है। अरे आंसर डी होगा, डी। क्या सभी को समझ आ गया भाई, बताएँ हाँ या ना।
चलिए अगला बताएंगे आप, अगला क्वेश्चन नंबर 24, ठीक है, which one is the produce during the cyclic photophosphorylation. आपको बताना है साइक्लिक, ठीक है, देखो ध्यान से पढ़ना क्या लिखा है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या बनता है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या बनता है, फटाफट बताएं कमेंट सेक्शन में, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या बनता है। अरे भाई साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या बनता है बताएं, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में क्या बनता है। ATP, NADPH2, ATP only, ATP and O2 और NADPH2। आपको बताना है चक्रीय, आपको क्या बताना है, चक्रीय है ना, आपको बताना है चक्रीय ईटीएस के अंदर है ना, या साइक्लिक फोटो, ठीक है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, फोटोफॉस्फोराइलेशन, फोटोफॉस्फोराइलेशन आपको बताना है क्या बनता है, बताएं क्या आंसर आएगा, बीरेन सी, बताएं फटाफट। अरे आंसर क्या आएगा, क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या आएगा बताइए, क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या आएगा। क्या साइक्लिक ईटीएस में ओनली सिर्फ और सिर्फ क्या एटीपी बनते हैं, हाँ या ना। अरे आंसर आएगा बी, सिर्फ और सिर्फ एटीपी बनते हैं, एटीपी। अरे भाई ऑक्सीजन गैस नहीं निकलती, याद रखना, ये आंसर नहीं है, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, आंसर होगा ओनली बी, मतलब एटीपी अकेला बनता है। ना तो साइक्लिक में ऑक्सीजन गैस निकलती है, याद रखना, साइक्लिक में ना तो ऑक्सीजन निकलती है ना ही NADPH2 बनता है, याद रखना, ठीक है ना, याद रखेंगे आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो the slope limiting factor in photosynthesis was given by, ठीक है, और लोप लिमिटिंग फैक्टर फोटोसिंथेसिस में किसने दिया है, प्रकाश संश्लेषण में जो भाई लोप लिमिटिंग फैक्टर है किसके द्वारा दिया गया है, हिल, कैनवे, ब्लैकमैन, अर्नोन, बताएं लोप लिमिटिंग फैक्टर किसके द्वारा दिया गया है, बताएं कमेंट सेक्शन में। फोटोसिंथेसिस में बताओ भैया।
क्या आंसर होगा? ब्लैकमैन? अरे हाँ या ना, अरे आंसर क्या होगा? ब्लैकमैन। आंसर क्या होगा? ब्लैकमैन होगा, ठीक है, बिल्कुल, है ना। तो देखो अगर यूट्यूब पे आप देखते होंगे एग्रीकल्चर के बहुत सारे लोग एमसीक्यू पढ़ाते हैं। अगर मैं आप चाहते तो यहाँ पर पचास क्वेश्चन भी मैं करवा सकता था, पढ़ाता बहुत सिंपल क्वेश्चन, धड़ाधड़ लेके आंसर चलते, आप सारे आंसर दे पाते सही, उससे आपका कोई भला नहीं होना था, कुछ भी नहीं होता उससे। इस क्वेश्चनों को पढ़ने के बाद आपको रियलाइज हुआ होगा कि यार अपने को बहुत सारी चीज़ें नहीं पता, अगर एग्जाम में इस तरह के डीप क्वेश्चन आ गए तो अपन क्या करेंगे, हाँ या ना, ठीक है, क्या कर पाएंगे। तो इसलिए मैं अच्छे क्वेश्चन लेकर आता हूँ हमेशा एग्जाम ओरिएंटेड, जिससे कि आपके कुछ कंसेप्ट क्लियर हो जो आपने नहीं पढ़े आज तक, ठीक है ना। तो देखो अभी अपना एक महीना एग्जाम में है लगभग, है ना, आर एच यू का एग्जाम में लगभग कितना है, वन महीना है ना, वन मंथ है। तो यहाँ पर तो अपन यूट्यूब पर ओनली पच्चीस क्वेश्चन या तीस क्वेश्चन ही हो पाते हैं, है ना, पच्चीस से तीस क्वेश्चन ही हो पाते हैं। अगर आप इसी तरह का एम सी कोर्स लेना चाहते हैं, एम सी यू है ना, एम सी क्यू का, यहाँ पर एप्लीकेशन पर डेली चलता है तीन से लेकर पाँच, है ना, तीन से लेकर पाँच पी एम पर यहाँ पर more than hundred plus question आपको डेली इसी प्रकार से समझाए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप वो परचेस करना चाहते हैं, अपनी प्रिपरेशन को और अच्छे से करना चाहते हैं, अगर आपने पढ़ाई कर ली है, अब एमसीक्यू आपको लगाना है, ठीक है, तो आप ये है ना, ये पाँच सौ पचास रुपये का एक कोर्स है, ये कोई ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर आपको लगभग पाँच से लेकर छः हज़ार से ज़्यादा आपको एमसीक्यू मिल जाएंगे, ठीक है, पाँच से लेकर छः हज़ार से ज़्यादा आपको एमसीक्यू मिल जाएंगे और अच्छे मिलेंगे, जो कि एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे, है ना, कंसेप्ट वाले सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। तो आप चाहो तो ले सकते हैं, ठीक है, बाकी आपकी श्रद्धा है, कोई दबाव नहीं है आप पर। बाकी यूट्यूब पर तो क्लास चलती है, ठीक है ना, क्योंकि यूट्यूब पे है ना ऐसे अपन बातें करते हैं, चीज़ें करते हैं, तो बीस पच्चीस प्रश्न ही हो पाते हैं, ठीक है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना। अगर आपको कोर्स लेना है तो आप जो मेरे व्हाट्सअप नंबर यहाँ से ले सकते हैं, या फिर एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। एप्लीकेशन डाउनलोड करके आपको कोर्स लेना है, जो भी आप पढ़ सकते हैं मेरे से, ठीक है। अगर जिन स्टूडेंटों ने पढ़ना चाहते हैं मेरे से आगे किसी एग्ज़ाम के लिए, ठीक है, तो आप मेरे से पढ़ सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट हैं जैसे pathology, physiology, breeding, genetics, seed tag, ento, ठीक है, जितने टेक्निकल सब्जेक्ट हैं ये आपकी हो जाएगी कमांड बहुत ही तगड़ी, ठीक है। ऐसा इंडिया में आपको कहीं नहीं मिलेगा कंटेंट, ऐसा कंटेंट मिलेगा, इस बात की गारंटी, ठीक है ना। ऐसा कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा, ऐसा कंटेंट और एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा बाहर। चलिए, क्या आप बताएं मेरे को समझ आया? आया ना? आज का सेशन आपको पसंद आया? बताओ। अगर आपको सेशन पसंद आया तो एक बार कमेंट सेक्शन में बताएं, थम्स अप कर दो कि सर मज़ा आया पढ़ने में। एक बार कमेंट सेक्शन में बता दें कि सर मज़ा आया पढ़ने में, है ना।
अच्छा लगा? चलिए, है ना, तो मिलते हैं कल शाम को साढ़े सात बजे फिर से, है ना। यूं ही अपना सिलसिला चलता रहेगा, ठीक है, आपके जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाते तब तक, है ना, ठीक है। चलिए, ये अपना सिलसिला लगातार यूं चलता रहेगा, ठीक है। डेली सेवन थर्टी याद रखना ना, डेली साढ़े सात बजे आप प्रेजेंट हो जाएं, डेली साढ़े सात पी एम, है ना, ठीक है, साढ़े सात से लेकर साढ़े आठ। चलिए मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, ठीक है। आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए।